नमश्कार चरहट के इंदी में आप सभी का स्वागत है सरत पूर्णी में क्यों होती है खास इस साल सरत पूर्णी में पर गरण लग रहा है गरण के साय में हम चद्रमा की रोशनी में खीर कैसी रखें खीर को कब बनाएं और पूजा किस परकार से करनी है इस बार आज हम इस वीडियो में पूरा विस्तार से जानेंगे दोस्तों अश्विन महा की पूर्णी में को सभी पूर्णी में सबसे खास माने जाता है इस पूर्णिमा को कुजागर पूर्णिमा, रास पूर्णिमा या फिर शरत पूर्णिमा कहती है हिंदु धर में पूर्णिमा का विशिश महत्व है, साल भर में बारा पूर्णिमा आती है अश्विन महा की पूर्णिमा को सभी पूर्णिमा में सबसे खास मानजाता है भगवान शरी किष्णा और राधा की अधुत और दिव Yazli लिलाओं का आरंम भी शर्ठ पूर्णिमा के दिल हुआ था इसलिए शर्ठ पूर्णिमा बह्त खास मानी जाती है पूर्णिमा की सुएत उज्वल चांदनी में भगवान किर्ष ने अपनी नौ लाक गोपियों के साथ सुएम के ही नौ लाक अलग अलग गोपों के रूप में आकर ब्रिज में महरास रचाया था सरत पूर्णिमा की रात्री पर चंद्रमा पिर्थवी के सबसे निकट होता है और वे अपनी सोला कलाव से परिपूर रहता है इस रात्री में चंद्रमा का ओज सबसे तेजवान और उरजवान होता है उज्वल चांदनी में सारा आस्मान धुला नजर आता है हर तरफ चंद् मा को लक्षमी जी का पूजन भी किया जाता है ना नारत पुरान के अनुसार सरत पूर निमा की धुल चांदनी में मा लक्षमी अपने वहन उलू पर सवार होकर अपने करकमलों में वर और सौभा अभै के लिए निशीत काल में पृत्वी पर भ्रम्र करती है और माता यह भी देखती है कि कौन जाग रहा है यानि अपने कर्टवे को लेकर कौन जाग रहे थे जो इस रात में जाकर मा लक्षमी की उपासना करते है मा लक्षमी की उन पर अश्रीम कर पर बरसती है प्रतिवस्किया जाने वाला यह वरत लक्षमी जी को संतुष्ट करने वाला होता है इस पूजा का क्या महत्व है इस दिन माल लक्षमी के साथ साथ चंद्रमा की भी पूजा अर्चना की जाती है कौारी कन्या आए इस दिन सुभा सूर्य उद्य और चंदर देव की पूजा आजना करें तो उन्हें मन्चाहेवर की प्राप्ति होती है माननता है कि जो लोग इस रात लक्ष्मी की सोड़ो चार विधी से पूजा करके शरी शूक्ति का पाट कना कदारा श्रोत विष्णू सहस्तर नाम का पाट करते हैं उनकी कॉंडली में धन योग नहीं भी होने पर माता उन्हें धन धानने से समपन्न कर देती है सरत पूर्णिमा पर खीर कैसे बनाएं दोस्तों इस बार कई साल बाद सरत पूर्णी में के दिन चंदर घंड लगने जा रहा है और इस दिन रात में भी खीर खुले आस्मान में रखी जाती है ताकि उसमें चंदरमा से अमरत वर्षा हो सके लेकिन इस साल खीर को पूरी रात बाहर ना रखें इससे वह दूशित हो जाएगी घंड 28 अक्टूबर की रात 1 बच के 5 मिनट पर लगने जा रहा है और समापती 2 बच के 23 मिनट पर होगी इसलिए घंड समापत होने के बाद यानि 2 बच के 23 मिनट के बाद ही इस नान कर खीर बनाएं और फिर उसे खुले आसमान के नीचे रखें और वे सुबा भगवान का भूग लगा कर खीर का परसाद घरण करें पूजन का महुरत क्या है शरत पूर्णिमा के दिन सूता काल दोफैर 3 बजे लगने जा रहा है और सूता काल लग जाने के बाद पूजा पाहट नहीं किया जाता मंद्रों के का पाड़ बंद हो जाती है वहीं शरत पूर्णिमा के दिन भगवान विश्णु और मातल लेक्ष्मी की पूजा राद न की जाती है और इस दिन चंद्र अर्धे भी दिया जाता है कर खीर बनानी है और उसके बाद ही पूजा पाट संपन करनी है उससे पहले सूता काल में ना ही खीर बनाए ना ही उससे चंद्रमा की रोश्णी में रखें और सूता के समाप्त होने के बाद ही आप मातल लेक्ष्मी के पूजन करें या फिर सू तक सुरू होने से पहले माता का पूजर कर ले तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंदाई होगी वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें चैनल पर पहली बार आया तो चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें धन्यवाद